नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में जमीन खरीदना होगा महंगा। Bihar Board बारहवीं परीक्षा के टॉपर्स का सोमवार से शुरू होगा इंटरव्यू। अनफिट वाहनों और मॉडिफाइड साइलेंसर के लिए चला विशेष अभियान। किन्नरों की Bihar पुलिस में दरोगा और सिपाही पदों पर होगी सीधी नियुक्ति। Bihar के शहरी इलाकों में बनेगा इतना हेल्थ एंड wellness centre. अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में जमीन खरीदना होगा महंगा। Bihar में अब जमीन खरीदना महंगा होने वाला है, क्योंकि जल्द ही जमीन का एमवीआर यानी कि मिनिमम वैल्यू रेट जल्द बढ़ सकता है। उम्मीद है कि ऐसे में जमीन registry के लिए ज्यादा पैसा चुकाना होगा। पिछली बार साल 2016 में यानी कि छह साल पहले एमवीआर बढ़ा था। अलग अलग जिलों में इसकी दर 10 से 40 फीसदी तक बढ़ाई गई थी। अब एक बार फिर से राज्य सरकार अप्रैल में एमवीआर बढ़ाने की तैयारी कर रही है। राज्य सरकार का निबंधन विभाग इसके लिए होमवर्क में जुटा हुआ है। राज्य सरकार से हरी झंडी मिलते ही जिलों के स्तर पर एमवीआर बढ़ाने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। उसके बाद बढ़ी हुई दरों के आधार पर लोगों को निबंधन शुल्क देना होगा। शिक्षकों की उम्र सीमा बढ़ाने पर सरकार करेगी सोच विचार। जल्द ही Bihar में सातवें चरण के तहत शिक्षकों का नियोजन होने की तैयारी हो रही है। सरकार की योजना के अनुसार सातवें चरण में 40 से पचास हजार शिक्षकों का नियोजन किया जाएगा। वहीं शिक्षा मंत्री की तरफ से भी नियोजित शिक्षकों को लेकर दिए गए बयान में काफी चीजें साफ हो गई हैं, जिसके तहत ही पहले तो उन्होंने सभी शिक्षक अभ्यर्थियों को यकीन दिलाया है कि वो सातवें चरण के नियोजन के लिए निश्चित रहें। वहीं शिक्षकों को मौका दिए जाने पर शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने साफ कहा है कि हाईकोर्ट के आदेश के मुताबिक 2013 में एसटीईटी उत्तीर्ण अभ्यर्थी जिन्होंने बीएड 2017-19 में किया है, उन्हें सातवें चरण में बेहतर ढंग से मौका दिया जा सकता है। उन्होंने साफ किया कि सातवें चरण के शिक्षक नियोजन के लिए ऐसे अभ्यर्थियों की उम्र सीमा अगर पूरी हो रही है तो उन्हें उम्र में एक साल की अतिरिक्त छूट भी दी जाएगी। Bihar में चार पांच दिनों में तेजी से चढ़ेगा पारा। Bihar में पछुआ हवा के निरंतर प्रवाह होने से साथ ही तापमान में बदलाव की स्थिति बनी हुई है। आलम कुछ यूं है कि सुबह के समय हल्की ठंड और धूप निकलते ही सूरज के तल्ख तेवर लोगों को गर्मी का एहसास दिलाते हैं। मौसम विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार चार से पांच दिनों में प्रदेश का अधिकतम तापमान चौंतीस से छत्तीस डिग्री सेल्सियस रहने का पूर्वानुमान है, जिसके फलस्वरूप गर्मी का असर होने से परेशान रहेंगे। वहीं मौसम विज्ञान केंद्र पटना की माने तो पिछले 24 घंटे के दौरान राजधानी पटना के अधिकतम तापमान में शून्य दशमलव चार डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान में शून्य दशमलव छह डिग्री सेल्सियस की कमी दर्ज की गई है। अनफिट वाहनों और मॉडिफाइड साइलेंसर के लिए चला विशेष अभियान। Bihar का परिवहन विभाग Bihar को प्रदूषण मुक्त राज्य बनाने में लगा हुआ है। यही कारण है कि तेजी से सालों पुरानी गाड़ियों को हटाने जैसी बातें कही जा रही हैं। इसी बीच अब Bihar में बीते दिन से एक और मुहिम की शुरुआत हुई है, जिसके तहत ही Bihar के लगभग सभी जिलों की सड़कों पर से अनफिट वाहन और मॉडिफाइड साइलेंसर के लिए विशेष अभियान चलाया गया है। हेलमेट, सीट बेल्ट के साथ साथ व्यावसायिक वाहनों के फिटनेस जांच और मॉडिफाइड साइलेंसर की जांच की गई। मिली जानकारी के अनुसार अभियान के दौरान कुल एक हजार छप्पन वाहनों की जांच में मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के तहत चार सौ इक्यासी वाहनों पर जुर्माना लगाया गया और इकसठ वाहनों को जब्त करने की कार्रवाई की गई है।
Bihar के शहरी इलाकों में बनेगा इतना health and wellness centre. Bihar के शहरी इलाकों में चिकित्सा व्यवस्था को दुरुस्त करने की तैयारी में Bihar सरकार लग गई है। यही कारण है कि सरकार शहरी इलाकों में हेल्थ एंड wellness सेंटर खोले जाने को लेकर काम जोर शोर से कर रही है। स्वास्थ्य का दायरा बढ़ाने के लिए राज्य में दो नए हेल्थ एंड wellness सेंटर की स्थापना की जाएगी। राष्ट्रीय शहरी मिशन के तहत प्रत्येक पचास हजार की आबादी पर एक हेल्थ एंड wellness सेंटर खोला जाएगा। आपको बता दें कि हाल ही में पंद्रहवें वित्त आयोग ने Bihar को नए हेल्थ एंड wellness सेंटर की स्वीकृति दी है। अभी तक शहरी क्षेत्रों में 110 शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र से शहरी आबादी को स्वास्थ्य की सेवाएं दी जा रही हैं। ये हेल्थ एंड wellness सेंटर इनसे अलग होगा। Bihar Board बारहवीं परीक्षा के टॉपर्स का सोमवार से शुरू होगा इंटरव्यू। Bihar Board भले ही समय से पहले परीक्षा का आयोजन करने के लिए मशहूर हो, साथ ही समय पर परिणाम जारी करने के लिए भी जानी जाती हो, लेकिन कई बार Bihar Board टॉपरों को लेकर फजीहत का सामना भी कर चुकी है। इसी को ध्यान में रखते हुए इस बार Bihar सरकार अपने सभी टॉपरों की को फजीहत से लेकर बचाने की कोशिश कर रही है। Bihar सरकार अपने टॉपरों को लेकर फूक फूक कर कदम रख रही है, जिसके तहत ही अब Bihar विद्यालय परीक्षा समिति पटना की इंटरमीडिएट वार्षिक पुस्तिका 2022 की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन कार्य पूरा होने के बाद अब सोमवार से टॉपर्स का इंटरव्यू शुरू होगा। उम्मीद है कि टॉपर्स का इंटरव्यू और रिजल्ट का अंतिम रूप देने का कार्य तीन चार दिनों में निपटाया जा सकता है। इस हिसाब से देखा जाए तो बोर्ड सोलह या सत्रह मार्च को Bihar Board बारहवीं परीक्षा के परिणाम को घोषित कर सकता है। हालांकि बीएसई भी बारहवीं परीक्षा परिणाम घोषित करने की तारीख को लेकर अभी आधिकारिक ऐलान नहीं किया गया है। Bihar के सभी Anganwadi केंद्रों पर बढ़ाई जाएगी सख्ती। Bihar के सभी Anganwadi केंद्रों पर सख्ती बढ़ाने की तैयारी हो रही है। इतना ही नहीं, अधिकारियों पर सख्ती बरतने की भी योजना है। मिली जानकारी के अनुसार कई जिलों से विभाग को शिकायत मिली है कि केंद्र नियमित नहीं चलता है और अधिकतर समय बंद रहता है। सेविका सहायिका के मनमानी की खबरें भी आती रहती हैं। इसके बाद ही अब मुख्यालय स्तर पर जांच के लिए टीम गठित हुई है, जो चौदह मार्च से जिलों में रैंडम जांच शुरू करेगी। वहीं जो केंद्र बंद होंगे उनकी पुष्टि होने पर सेविका सहायिका के अलावा संबंधित पदाधिकारियों पर कार्रवाई की जाएगी। इसके लिए समाज कल्याण विभाग की तरफ से आदेश जारी किया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि राज्य में एक लाख चौदह हजार Anganwadi केंद्र हैं, जहां बच्चों की संख्या लगभग निन्यानवे लाख से ऊपर है। किन्नरों की Bihar पुलिस में दरोगा और सिपाही पदों पर सीधी होगी नियुक्ति। Bihar के सभी किन्नरों के दिन अब संवरने वाले हैं, क्योंकि Bihar के सभी किन्नरों की बहाली अब Bihar पुलिस में होगी। इसके साथ ही इसका ऐलान काफी पहले ही हुआ था, लेकिन अब किन्नरों के लिए एक और राहत की खबर सामने आई है, जिसके तहत Bihar पुलिस में अब किन्नर समुदाय के लोगों की सीधी बहाली होगी। इसको लेकर सामान्य प्रशासन विभाग ने संकल्प जारी कर किन्नरों या ट्रांसजेंडर को पिछड़ा वर्ग अनुसूची दो में शामिल किया है। इसके तहत सिपाही या दरोगा की आगामी नियुक्ति के समय में प्रत्येक पाँच सौ पदों पर एक ट्रांसजेंडर की सीधी नियुक्ति होगी। मुख्य सचिव की अध्यक्षता में हुई बैठक में इसका निर्णय लिया गया, जिसके बाद ही अब उम्मीद है कि आगामी नियुक्ति में चरणों में किन्नरों को पुलिस सेवा में सीधी नियुक्ति करवाई जाएगी। इस बार के Bihar विधान परिषद चुनाव में सवा लाख पंच और सरपंच भी कर सकेंगे अपने मत का प्रयोग। Bihar विधान परिषद चुनाव की तारीख का ऐलान हो चुका है, जिसके बाद सभी पार्टियों ने अपने उम्मीदवारों के नाम को जारी कर दिया है, जिसके बाद ही अब नामांकन की तैयारी भी की जा रही है। इन सबके बीच चुनाव को लेकर एक और बड़ी जानकारी निकल करके सामने आई है, जिसके तहत मुखिया के साथ सवा लाख पंच और सरपंच भी एमएलसी चुनाव में अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने वाले हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने को लेकर के हाल ही में Bihar सरकार की तरफ से प्रस्ताव केंद्र सरकार के पास भेजा गया था, जिसके साथ ही पंचों और सरपंचों के वोट देने के अधिकार को लेकर के अपनी मुहर लगाई गई है। केंद्र सरकार के बाद अब इस प्रस्ताव को मंजूरी के लिए चुनाव आयोग के पास भेजा जाएगा। बिना registration 400 प्रोजेक्ट में बुकिंग ले रहे हैं रियल एस्टेट कंपनियां। रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी में registration कराए बगैर दर्जनों रियल एस्टेट कंपनियां Bihar में चलाई जा रही है और अपने 400 से अधिक प्रोजेक्ट का प्रचार प्रसार कर रही है। इन प्रोजेक्ट में बुकिंग भी ली जा रही है। इस मामले में Bihar रियल अपीलेट ट्रिब्यूनल ने स्वतः संज्ञान लेते हुए Bihar real estate regulatory authority को नोटिस भेजा है। साथ ही सोलह मार्च दो हज़ार बाईस को होने वाली अगली सुनवाई के जवाब के साथ ही उपस्थित होने का निर्देश भी दिया। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Bihar real estate appellate tribunal के लोगों से लगातार शिकायत मिल रही थी कि कई रियल एस्टेट कंपनी अपने प्रोजेक्ट का रेरे में रेरा में registration कराए बगैर ही इसकी बुकिंग करा रही है। छात्र राजद के नेताओं से Tejashwi Yadav ने की अपील। राष्ट्रीय जनता दल के कार्यालय में छात्र राजद के प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक का आयोजन करवाया गया था। बैठक में ही Bihar के विभिन्न विश्वविद्यालय के छात्र छात्राएं पहुंचे थे। इस दौरान नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने छात्र राजद के नेताओं को संगठन विस्तार करने का गुण सिखाया। साथ ही साथ छात्र नेताओं से साफ कहा कि आपको अपनी छवि बदलनी होगी, इसके बाद ही छात्र संगठन मजबूत होगा। इसके साथ ही इस दौरान उन्होंने कहा कि जिस तरह से कई छात्र नेता ये बात मानते हैं कि छात्राओं की संख्या ज्यादा होने के बाद ही विश्वविद्यालय के चुनाव में जीत होगी, निश्चित तौर पर ज्यादा से ज्यादा छात्राओं को राष्ट्रीय जनता दल के संगठन से जुड़ना होगा और इसको लेकर सबसे पहले जो छात्र राजद के नेता विश्वविद्यालय में हैं उन्हें अपनी छवि सुधारनी होगी। हम लोगों को बहुत लंबी लड़ाई लड़नी है और इस लड़ाई को अच्छी तरह से छात्र लड़ सकते हैं। पूरे देश में Nitish model लाना है। Bihar में नीतीश कुमार की सरकार आने के बाद से ही जदयू अपनी पार्टी को देश के अलग अलग राज्यों में मजबूत करने में लगी हुई है। इसी के तहत अलग अलग राज्यों में हो रहे चुनाव में जदयू अपनी किस्मत भी आजमा रही है। हाल ही में जदयू को इसका परिणाम मणिपुर विधानसभा चुनाव के दौरान देखने को मिला, जब जदयू के छह उम्मीदवारों ने वहां जीत दर्ज की, जिसके बाद ही जदयू का हौसला भी बुलंद हुआ। इसी बीच जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह ने शनिवार को अपने ट्विटर पर एक वीडियो अपलोड किया है, जिसका शीर्षक है ललन सिंह ने ठाना है पूरे देश में Nitish model लाना है। वीडियो के गीत के बोल है देश को बढ़ाना होगा, गति रफ्तार को नेता तो बनाना होगा नीतीश कुमार को। बोचहा विधानसभा चुनाव की तारीख का निर्वाचन आयोग ने किया ऐलान। मुजफ्फरपुर जिले के बोचहा विधानसभा क्षेत्र के उपचुनाव की तारीख का ऐलान निर्वाचन आयोग ने कर दिया है। वहीं सीट जो सीट है उस पर विकासशील इंसान पार्टी के विधायक मुसाफिर पासवान के निधन के बाद ये खाली हुई थी। इतना ही नहीं, निर्वाचन आयोग के देश के अन्य चार राज्यों में भी उपचुनाव की घोषणा कर दी है, जिसमें पश्चिम बंगाल और आसनसोल और बल्लीगंगा, छत्तीसगढ़ और खैरागढ़, महाराष्ट्र का कोल्हापुर उत्तरी विधानसभा क्षेत्र शामिल है। भारत निर्वाचन आयोग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार इस सभी सीटों के लिए 17 मार्च को अधिसूचना जारी की जाएगी। 24 मार्च तक नामांकन किए जाएंगे, जबकि 28 मार्च तक नाम वापस लिए जा सकेंगे। 12 अप्रैल को इन विधानसभा क्षेत्रों में चुनाव कराए जाएंगे और 16 अप्रैल को मतों की गणना की जाएगी। देश भर में कोरोना के मामलों में जारी है गिरावट। देश में कोरोना वायरस महामारी के मामले अब दिन प्रतिदिन कम होते जा रहे हैं। देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के 3116 नए केस सामने आए और सैंतालीस लोगों की जान चली गई। वहीं इस महामारी को मात देने में कुल पाँच हजार पाँच सौ उनसठ लोगों का अस्पताल से डिस्चार्ज किया गया है। इसके साथ ही कल देश में पाँच हज़ार पाँच सौ उनसठ लोग तो ठीक हुए हैं, साथ ही साथ अब एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर अड़तीस हज़ार उनहत्तर पर पहुंच गई है। वहीं इस महामारी से जान गंवाने वालों की संख्या बढ़कर पाँच लाख पंद्रह हज़ार आठ सौ पचास हो गई है। अजीत अगरकर ने चुनी आईपीएल की सर्वश्रेष्ठ ऑल टाइम इलेवन। अजीत अगरकर ने अपना जलवा आईपीएल में भी बिखेरा है। अजीत अगरकर ने भारत के लिए 26 टेस्ट, एक सौ इक्यानवे वनडे और चार टी ट्वेंटी मैच खेले। 200 से ज्यादा इंटरनेशनल विकेट लेने वाले अजीत अगरकर ने कुछ वक्त पहले अपनी favourite all time eleven team का चुनाव किया। अजीत अगरकर ने अपनी टीम में श्रीलंका के महान गेंदबाज लसिथ मलिंगा को शामिल किया है। वहीं विराट कोहली पर भी अच्छा खासा भरोसा जताया। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, पूर्व भारतीय खिलाड़ी अजीत अगरकर ने अपने ऑलराउंड प्रदर्शन से टीम इंडिया को कई अहम मुकाबले जितवाए हैं। अजीत अगरकर ने वेस्टइंडीज के दिग्गज खिलाड़ी क्रिस गेल को भी अपनी टीम का ओपनर चुना है। गेल का साथ देने के लिए अजीत अगरकर ने वीरेंद्र सहवाग का चुनाव किया है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया है। इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है नफीस आलम, रघुनाथ प्रसाद, ओम प्रकाश रॉय, सत्यनारायण श्री, दीपक कुमार, शंकर मुखिया, बलदेव कुमार, विजयकांत कमलेश शर्मा, संतोष हांसदा, पूनम कुमारी, योगेंद्र कुमार, अनिल यादव। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar में पर्यटन की संभावनाएं सम-, समय के साथ बढ़ी हैं या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।